Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है एमडी समी। हम लोग लेके आए हैं आपके लिए महाबली योद्धा सीरीज, जिसमें आप लोगों को हम 1500 क्वेश्चंस करवा रहे हैं। ये सारे मोस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चंस हैं, तो तैयार हो जाइए इस सीरीज के लिए और एकदम सीरियसली इस टेस्ट को दीजिए ताकि अपने आप एफिशिएंसी एक्यूरेसी को बढ़ा सकें। जहां से भी आप टेस्ट दे रहे हैं, अपने प्रिपरेशंस को आप जज नहीं कर पा रहे हैं, तो इस टेस्ट सीरीज से अपने प्रिपरेशंस को आप जज कर पाएंगे, अपनी एक्यूरेसी बढ़ा पाएंगे, एफिशिएंसी बढ़ा पाएंगे। हर एक क्वेश्चंस के लिए दो सेकंड का टाइम दिया जाएगा और मैं ये दावा करता हूँ कि इससे 99% क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। जो भी प्रिपरेशंस हम लोग करवा रहे हैं आपको, history of Indian railways and DFCCIL, economics, marketing, CRM, इन सभी के क्वेश्चंस करवाएंगे और जनरल साइंस के क्वेश्चंस भी आप लोगों को हम करवा रहे हैं। इसमें हम 30 क्वेश्चन और 24 क्वेश्चन के सेट लेके चलेंगे, क्योंकि एग्जाम में आपके 24 क्वेश्चन आते हैं, तो इससे आप अपने आप को देख पाएंगे कि हम कितने क्वेश्चंस को कितने टाइम में कर पा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जनरल साइंस के 24 क्वेश्चंस को करेंगे। तो चलिए तैयार हो जाइए और स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। जो लोग कॉपी पेन लेके नहीं आए हैं, जल्दी से लेके आ जाइए और बैठ जाइए सीरियसली इस टेस्ट को देने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, what causes bitterness in cucumber? इसका आंसर है कुकुरबाइटसिन्स। जो कुकुम्बर होता है, खीरे होते हैं, उसमें कड़वाहट किसके वजह से होती है? तो ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है कुकुरबाइटनेस, जो कुकुम्बर में प्रेजेंट होता है, और अगर ये कम मात्रा में प्रेजेंट होगा तो उसकी कड़वाहट उतनी पता नहीं चलती है। जब आप खीरे खाते होंगे तो देखते हो कभी-कभी वो मीठा लगता है, लेकिन जब इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो वो कड़वा लगने लगता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following diseases is related to lungs? Lungs से जुड़ा हुआ कौन सा डिजीज है? नंबर्स को आप लोग जोड़ते चलिएगा, लास्ट में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि, कि इससे हमें आइडिया मिलता है कि किस तरह के क्वेश्चंस हम आपके लिए लेके आए, और हर क्वेश्चन के लिए आपको दो ही सेकंड का टाइम मिलेगा, तो जल्दी से अटेम्प्ट कीजिए क्वेश्चंस को। इसका आंसर है निमोनिया। तो निमोनिया सभी बच्चे जानते हैं कि लंग्स में, फेफड़े में पानी भर जाता है। जो हमारा लंग्स होता है उसमें एयर सैक्स आ जाते हैं, यानी कि ब-, बुलबुले टाइप का हो जाता है, उसमें हवा भर, तो उसमें फ्लूइड भर जाता है। और डायप्थेरिया जो है ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो कि म्यूकस को, मेम्ब्रेन को अफेक्ट करता है, जो नोज में प्रेजेंट होता है और थ्रोट में प्रेजेंट होता है। और टेटनस जो है इसका इंजेक्शन भी लोग लगवाते हैं जब कभी कट जाता है लोहे से या किसी चीज़ से कट गया तो टेटनस का इंजेक्शन लगवाते हैं ताकि और वो इन्फेक्शन फैले नहीं और वो दब जाए। अगला क्वेश्चन है, what is the name given to the test of COVID nineteen?
इसका आंसर है आरटीपीसीआर। ये सभी बच्चे जानते होंगे, बहुत लोगों, बहुत से लोगों ने टेस्ट भी कराया होगा। आरटीपीसीआर टेस्ट होता है कोविड नाइन्टीन के लिए, और ये जो कोविड नाइन्टीन है ये डिटेक्ट करता है आरएनए सार्स कोव टू वायरस, इसको डिटेक्ट करता है। और कोविड नाइन्टीन जो है इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि कोरोना वायरस की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following gas is used to kill the invading bacteria by white blood cells? White blood cells के द्वारा किल किया जाता है इस बैक्टीरिया को। इसका आंसर है क्लोरीन। तो क्लोरीन जो है ये इन्फेक्शन को सेंस करता है, कहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है उस चीज़ को भी ये जानता है और वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, और जो पैथोजेंस वहाँ पे क्रिएट हुए हैं उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। दिस सेल्स जो हैं ये वाइट ब्लड सेल्स जो है ये बोन मैरो से बना हुआ होता है जो हमारे बॉडी में रन करता है। अगला क्वेश्चन है, the power of a lens is minus two point zero dioptre, तो here D is stands for. ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर लीजिए। इसका आंसर है डायोप्टर। तो सभी बच्चे जानते हैं कि जो लेंस का पावर हम लोग मेजर करते हैं वो डायोप्टर में मेजर करते हैं। It is equal to the focal length, reciprocal of focal length of given lens. जो भी लेंस है उसके वन अपॉन यानी कि डायोप्टर जो है पावर वो वन अपॉन एफ होता है, फोकल लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following diseases is the inability to process graphic symbols? मतलब कौन सी बीमारी है जिसके कारण हम ग्राफिक सिंबल्स को पहचान नहीं पाते हैं? इसका आंसर है डिसलेक्सिया। तो डिसलेक्सिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें हम रीडिंग की एबिलिटी, स्पेलिंग, राइटिंग और लिसनिंग की सब की एबिलिटी खो देते हैं, और ये एक हेरिडिटरी फैक्टर है जो कि ब्रेन डेवलपमेंट को अफेक्ट करता है। अगला क्वेश्चन है, what is the full form of DBMS in computer? Numbers को जरूर जोड़ते चलिएगा, हमें कमेंट करके बताइएगा लास्ट में। इसका आंसर है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। तो डीबीएमएस क्या है? एक collection of inter related data जो एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, सेट ऑफ प्रोग्राम जो कि हम लोग जिसका डाटाबेस बनाते हैं और एक कंप्यूटर में स्टोर करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following is the largest seed in the world? दुनिया का सबसे बड़ा बीज किसका होता है? इसका आंसर है कोकोडीमर। कोकोडीमर जो है सीड है, पाम ट्री का सीड है, जो कि largest seed in the world है। ये 12 इंच तक बड़ा होता है और 18 केजी इसका वेट होता है। ऑर्किड जो है सबसे स्मॉलेस्ट सीड है, ऑर्किड जो है सबसे स्मॉलेस्ट सीड है। अ-, अगला क्वेश्चन है, what is the full form of pH value in chemistry?
इसका आंसर है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, यानी कि हाइड्रोजन की क्षमता। जो पीएच जब हम नापते हैं तो इसमें 0 से लेके 14 तक वैल्यू होती है जो हमारे पास पीएच स्केल होता है। तो किसी भी सॉल्यूशन का अगर हमको पीएच वैल्यू चाहिए तो जितना ज़्यादा H का कंसंट्रेशन होगा उतना ज़्यादा एसिडिक होगा, जितना कम होगा उतना ज़्यादा बेसिक होगा। तो इसमें हम लोग क्षमता नापते हैं हाइड्रोजन की। तो जीरो अगर जो किसी की वैल्यू 0 है तो वो हाईली कंसंट्रेटेड एसिड होता है, और अगर किसी की वैल्यू 14 है तो वो हाईली बेसिक होता है, और 7 जो होता है हमारा न्यूट्रल होता है, ना ही एसिडिक ना ही बेस। अगला क्वेश्चन है, which of the following is the type of transformer used in arc welding? Arc welding में किस टाइप के ट्रांसफार्मर को यूज करते हैं? इसका आंसर है स्टेप डाउन। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये एक ऐसा ट्रांसफार्मर है जो कि आर्क वेल्डिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वेल्डिंग जो प्रोसेस है इसमें हम लोग क्या करते हैं, ये एक सोल्डरिंग प्रोसेस जिसमें हाई हीट करके पार्ट्स को मेल्ट करके और ज्वाइन करते हैं, फ्यूज करते हैं और उसको ठंडा कर देते हैं। ये एक सेकेंडरी लार्ज करंट प्रोवाइड करता है जो कि वेल्डिंग के लिए हमारे लिए यूजफुल होता है। अगला क्वेश्चन है, which element is widely used as a catalytic converter? कौन से एलिमेंट को कैटलिस्ट के तौर पे यूज किया जाता है? कैटलिस्ट क्या होता है? कैटलिस्ट वो चीज होता है जो रिएक्शन को फास्ट कर दे। तो इसका आंसर है पैलेडियम। पैलेडियम को हम लोग लार्जली इस्तेमाल करते हैं कैटलिस्ट के तौर पे। W H Wollaston discovered a palladium in 1803, मतलब 1803 में इस महान व्यक्ति ने पैलेडियम को डिस्कवर किया था, जो कि एक कैटालिटिक कन्वर्टर है। ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन को देता है, मतलब बहुत हाई हीट निकलता है जब ये रिएक्शन होता है। ये टॉक्सिक गैसेस को रिलीज करता है। कंबशन ऑफ इंजन, मतलब जो इंजन की कंबशन होती है, जब इंजन्स में फ्यूल्स बर्न्स होते हैं तो वो कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ किया जाता है। बहुत ही टॉक्सिक एलिमेंट होता है, ये वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है। अगला क्वेश्चन है, which law of the physics says that a line between sun and the planet, a line between sun and the planet sweeps equal area in equal times? इसका आंसर है केपलर सेकेंड लॉ। तो केपलर सेकेंड लॉ ने क्या दिया था, ये जो केपलर्स हैं, ये लॉ जो है 1609 टू 1619 के बीच में ये लॉ दिया था। ये लॉ हमें ये बताता है कि जो प्लानेट का स्पीड है नियर द सन, वो इक्वल एरिया डिसिपेट करता है। मतलब जो एरिया है उसका एक लाइन लेंथ जो बना हुआ है सन और प्लैनेट के बीच में, जिस स्पीड से वो मूव करता है तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल एरिया कवर करता है। ये लॉ यही बताता है। और इसमें जो है, जो स्पीड ऑफ प्लैनेट है इंक्रीज नियर द सन, मतलब जितना पास होगा उतना ज़्यादा तेज घूमेगा और जितना दूर होगा प्लैनेट उतना धीरे घूमेगा, मतलब स्पीड जो है घट जाती है। तो इससे आप लोग ये समझिए कि ये एक यूनिफॉर्म मोशन, जितने प्लैनेट हैं सन के अराउंड यूनिफॉर्म मोशन करते हैं। यूनिफॉर्म मोशन में क्या होता है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस या इक्वल एरिया को कवर करना। तो ये प्लैनेट्स जो है यूनिफॉर्म मोशन को करते हैं। अगला क्वेश्चन है, whom of the following concluded that malaria is caused by plasmodium? मतलब किन्होंने ये, अ, निष्कर्ष निकाला था कि प्लाज्मोडियम की वजह से मलेरिया होता है? इसका आंसर है रोनाल्ड रॉस। तो रोनाल्ड रॉस जो थे, इन्होंने ये कंक्लूजन किया था कि जो मलेरिया है वो प्लाज्मोडियम की वजह से होता है। Charles Louis Alphonse Lewin discovered Plasmodium in RBC of human beings in 1880। मतलब 1880 में इन्होंने ये बत-, बताया और निब-, निकाला कि जो हमारा आरबीसी है, ब्लड का ग्रुप है, उसमें प्लाज्मोडियम होता है। और इन्होंने ये भी बताया कि जो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है उसके वजह से मलेरिया होता है। अब जो सर रोनाल्ड रॉस हैं, इन्होंने सबसे पहले ऑब्जर्व किया था कि जो ओसाइटस है प्लाज्मोडियम का, फीमेल एनोफिलिस में जो प्रेजेंट होता है उसके वजह से मलेरिया होता है। तो इन्होंने अठारह सौ संतानवे में ये काम किया था। तो रोनाल्ड रॉस को ये जाता है कि उन्होंने ही इसको बताया कि फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो में ओसाइटस नाम का होता है, जो, अ, वायरस होता है, जो कि वो हमारे ब्लड में आरबीसी में छोड़ देता है। अगला क्वेश्चन है, how many pairs of ribs are there in human body? कितने नंबर ऑफ पेयर्स होते हैं? इसका आंसर है 12। तो 12 नंबर के पेयर होते हैं, यानी कि लेफ्ट साइड 12 और राइट साइड 12, टोटल 24 हो गए। अगला क्वेश्चन है, cardiac muscles are found in. इसका आंसर है हार्ट। तो कार्डियक मसल्स जो है हार्ट में प्रेजेंट होता है। जब कभी किसी को हार्ट अटैक हो जाता है जिसके वजह से डेथ हो जाती है, तो उसके रिपोर्ट में कार्डियोपल्मोनरी अटैक लिखा होता है। तो इसी वजह से लिखा जाता है क्योंकि वो मेडिकल लैंग्वेज है और कार्डियक मसल्स जो है हार्ट में प्रेजेंट होता है। अगला क्वेश्चन है, most of the oxygen on earth is produced by.
इसका आंसर है एल्गी। तो एल्गी के द्वारा इस धरती में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस किया जाता है, जो कि सारे लिविंग बीइंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑक्सीजन एकमात्र जरिया है जो जिससे सेल्स जो हैं अपने आप को डेवलप करते हैं, विकसित करते हैं और डिस्ट्रॉय होते हैं, जो कि basic building block of living thing है। सेल से टिश्यू बनता है, टिश्यू से मसल्स और ऑर्गन्स डेवलप हुए हैं, जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है। अगला क्वेश्चन है, the second equation of motion gives a relation between velocity and dash. इसका आंसर है टाइम। तो सभी बच्चों ने पढ़ा होगा न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, जिसमें first law of motion, second law of motion और थर्ड लॉ ऑफ मोशन है। तो सेकेंड लॉ ऑफ मोशन जो है हमें वेलोसिटी और टाइम के बीच का रिलेशन बताता है। इसका फॉर्मूला है S equal to U T plus half A T square. ये जो है displacement of object under a constant acceleration, मतलब constant acceleration, fix acceleration. Constant acceleration का मतलब होता है फिक्स्ड एक्सेलरेशन, जो कि टाइम के साथ बढ़े नहीं, तो उस पॉइंट पे हमें ये डिस्प्लेसमेंट भी बताता है। अगला क्वेश्चन है, borax is an ore of which element? किस एलिमेंट का ओर है बोरेक्स? इसका आंसर है सोडियम। तो सोडियम जो है अपने प्योर स्टेट में मौजूद नहीं होता है अर्थ में, वो और के फॉर्म में मिलता है जो कि बोरेक्स है। तो बोरेक्स जो है सबसे पहली बात तिब्बत एरिया में डिस्कवर किया गया था नेचुरली और रिफाइन किया गया था और सोडियम को निकाला गया था। बोरेक्स को हम लोग सोडियम टेट्राबोरेट भी बोलते हैं और ये इजीली कन्वर्ट हो जाता है दूसरे बोरेट में एसिड से रिएक्शन कराने के बाद। अगला क्वेश्चन है, dash is an active component of oil in cloves. इसका आंसर है यूगेनॉल। तो यूगेनॉल जो है ये क्लोव में प्रेजेंट होता है, जो कि परफ्यूम में भी इस्तेमाल किया जाता है, फ्लेवरिंग के लिए, फ्लेवर को देने के लिए इस्तेमाल होता है, जो ऑयल्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसमें होता है, और anaesthetic as a local anticipate के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। ये तीन टाइप के होते हैं, बड ऑयल, लीफ ऑयल और स्टेम ऑयल। अगला क्वेश्चन है, which of this element is not a noble gas? कौन सा एलिमेंट नोबल गैस नहीं है? इसका आंसर है ब्रोमीन। तो आप लोगों ने देख के ही पता लगा लिया होगा, जिन बच्चों को पता होगा कि नोबल गैस क्या होता है। नोबल गैस अपने स्टेट में मौजूद है जिसके लास्ट में एट इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, जो कि स्टेबल स्टेट है। जो natural, natural occurring noble gases हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, ये सारे रेडियो एक्टिव रेडम, ये जो है ये नोबल गैसेस हैं, इसके जो ऑक्टेट्स हैं वो सारे कंप्लीट हैं, तो ये स्टेबल हैं। अगला क्वेश्चन है, pH value of a pure water is.
इसका आंसर है सेवन। तो सेवन जो है ये न्यूट्रल स्टेट है, तो प्योर वाटर जो है इसका जो पीएच वैल्यू है वो सेवन होता है। सभी बच्चे, मैं पिछले भी क्वेश्चन में बता चुका हूँ कि पीएच वैल्यू क्या होता है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। तो नंबर्स को आप लोग जोड़ते चलिएगा, जोड़ के हमें जरूर बताइएगा कमेंट करके। अगला क्वेश्चन है, friction can be reduced by changing from. Friction को हम लोग कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? इसका आंसर है rolling to sliding, sliding to rolling, sorry. तो स्लाइडिंग टू रोलिंग करके हम फ्रिक्शन को घटा सकते हैं। ये फ्रिक्शन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारे लिए। सभी बच्चे जानते होंगे कि फ्रिक्शन के वजह से ही हम लोग चल पाते हैं, दौड़ पाते हैं या कोई भी वर्क कर पाते हैं। तो ये रफ सरफेस जो होता है वो ज़्यादा फ्रिक्शन प्रोड्यूस करता है और स्मूथ सरफेस जो होता है रिड्यूस फ्रिक्शन। जैसे मान लीजिए आप फर्श पे चल रहे हैं तो फर्श पे चलने से हमें फ्रिक्शन जो है ज़्यादा मिलता है, थोड़ा सा स्मूथ होता है पर इतना भी रफ नहीं होता है कि हमारे पैर जो है वो जल जाए। तो अगर उस पर हम साबुन गिरा दें तो साबुन क्या करता है, फर्श और हमारे पैर के बीच में फ्रिक्शन को कम कर देता है, जिसकी वजह से स्लिप हो जाते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, when you eat carrot you are eating. जब आप कैरेट खाते हैं तो क्या खाते हैं? इसका आंसर है रूट। तो सभी बच्चे जानते हैं जो कैरेट है वो जमीन के नीचे बढ़ता है, तो ये रूट होता है। ये जो कैरेट है ये ऑरेंज इन कलर या पर्पल होता है या ब्लैक, रेड, वाइट, येलो, ये सारे कलर्स के कैरेट मौजूद हैं। अगला क्वेश्चन है, vitamin C is also known as. इसका आंसर है एस्कॉर्बिक एसिड। तो विटामिन सी जो है एस्कॉर्बिक एसिड के रूप में भी जाना जाता है। तो सभी बच्चों ने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लिया होगा। नंबर जोड़ के हमें जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि हमें ये आइडिया मिल सके कि और किस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेके आए। Thank you for watching my video. मिलते हैं सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।